तब उसने उस वेदी को गिरा दिया और उसको चूर चूर कर दिया और उस दृढ़ स्थान की चोटी पर ठहराई हुई रीति से अपने परमेश्वर यहोवा की एक वेदी बनाकर तू वहां होमबलि चढ़ा। नगर के लोग सुबह उठकर क्या देखते हैं कि बाल की वेदी गिरी पड़ी है और वह बहुत क्रोधित थे। तब वह लोग Gideon के घर उसे मारने के लिए गए, लेकिन Gideon के पिता ने कहा, क्या तुम बाल के लिए वाद विवाद करोगे? क्या तुम उसको बचाओगे? यदि वह परमेश्वर हो तो स्वयं अपने को बचाए। इसलिए उन लोगों ने Gideon को नहीं मारा। तब मिद्यानी इस्राएलियों को लूटने के लिए फिर से आ गए। वहां पर वह बहुत थे, उन्हें गिना नहीं जा सकता था। Gideon ने उन सब इस्राएलियों को एकत्र किया उनसे लड़ने के लिए। परमेश्वर इस्राएलियों को बचाने के लिए Gideon का प्रयोग करना चाहता है। इसके लिए उसने परमेश्वर से दो चिन्ह पूछे। पहले Gideon ने कहा कि मैं एक कपड़ा खलिहान में रखूंगा और यदि ओस केवल उस ऊन पर पड़े और सारी भूमि सूखी रह जाए। परमेश्वर ने ऐसा ही किया। अगली रात को उसने कहा, केवल कपड़ा ही सूखा रहे और सारी भूमि पर ओस पड़े। परमेश्वर ने ये भी किया। बत्तीस हजार इजरायली Gideon के पास आए, परंतु परमेश्वर ने कहा कि यह बहुत अधिक है। तब Gideon ने बाईस हजार लोगों को लौटा दिया जो लड़ने से डर रहे थे। परमेश्वर ने Gideon से कहा, अब भी लोग अधिक है। अतः Gideon ने तीन सौ सैनिकों को छोड़ बाकी सबको घर भेज दिया। उसी रात परमेश्वर ने Gideon को कहा कि तू नीचे मिद्यानियों के डेरे में जा और देख कि वह क्या कह रहे हैं, उसके बाद तुझे जाने में साहस होगा। उसी रात जब Gideon मिद्यानियों के डेरे में आया तब एक मिद्यानी सैनिक अपने संगी से अपना स्वप्न कह रहा था। वह जन अपने संगी से कह रहा था कि इस स्वप्न का अर्थ ये हुआ कि Gideon की सेना हरा देंगी मिद्यानियों की सेना को। Gideon ने परमेश्वर को दंडवत किया।